Hello guys, welcome on my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ government of NCT of Delhi द्वारा Delhi subordinate service selection board द्वारा एक वैकेंसी नोटिफिकेशन डाल निकाली गई है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से कैंडिडेट्स इसके लिए Eligible हैं, क्या आप इसके लिए Eligible हो, क्या-क्या इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए, जो पोस्टें निकली हैं कौन-कौन सी पोस्टें निकली हैं, क्या इनकी लास्ट डेट है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, और सारी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन इसमें हम बात करेंगे। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी वैकेंसीज़ हैं और वीडियो के एंड तक बने रहें, क्योंकि तभी मैं बताऊंगा कि जो आपकी जो क्वालिफिकेशन है क्या वो इन पोस्ट के लिए Eligible है कि नहीं है। तो सारी बातें इसमें करेंगे हम। तो पहले स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो इसमें जो ओपनिंग डेट है वो चार जून से स्टार्ट हो रही है और क्लोजिंग डेट इसकी तीन जुलाई से तीन जुलाई तक रहेगी। अभी बात कर लेते हैं कौन-कौन सी पोस्टें हैं। तो यहाँ पे मैं वही पोस्टें की बात करूँगा कि जिसके लिए आप Eligible हो, जो कि हमारे एरिया में होंगी। तो जैसे इसमें यहाँ पे दे रखा है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर बंगाली, तो ये तो यहाँ पे मिलने नहीं वाले हैं। तो बात करना हूँ मैं trained graduate teacher English male के लिए। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हज़ार उनतीस पोस्टें हैं और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर इंग्लिश ही, जिसमें कि फीमेल्स के लिए अलग से वैकेंसीज है, तो इसमें नौ सौ इकसठ वैकेंसीज है, नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन post इसमें है। और अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की, तो इसमें उर्दू की हैं, उर्दू मेल और फीमेल की, तो इसको भी हम रिलीज छोड़ देते हैं। बट जो अगर कोई कैंडिडेट्स है तो मैं बता देता हूँ, ऐसे थ्री हंड्रेड फोर्टी सिक्स पोस्टें यहाँ पे हैं और फीमेल के लिए फाइव हंड्रेड सेवेंटी वन पोस्टें हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं trained graduate teacher Sanskrit male के लिए, तो एट सिक्सटी सिक्स पोस्टें हैं, तो काफ़ी ज़्यादा पोस्टें हैं ये। नेक्स्ट आप देख सकते हैं trained graduate teacher Sanskrit female के लिए, तो इसमें fifty one post sorry one thousand one hundred fifty nine पोस्टें हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं trained graduate teacher Punjabi male के लिए, तो इसमें थ्री हंड्रेड एट्टी टू पोस्टें और trained graduate teacher Punjabi female के लिए फोर हंड्रेड नाइन्टी टू पोस्टें हैं। और इसकी जो कैटेगरी ब्रेकडाउन है वो यहाँ पे दे रखी है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके ये सारी कैटेगरी ब्रेकडाउन दे रखी है कि किस किस कैटेगरी में कितनी कितनी पोस्टें यहाँ पे हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग बहुत सारी पोस्ट हैं। नेक्स्ट चलते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी जो है, तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता देता हूँ कि कोई भी इंफॉर्मेशन लेने के लिए आप जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है उसको देखने के लिए आप वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं D S S S B dot Delhi dot G O V dot in पे। वहाँ पे करंट वैकेंसीज जो होगा उस ऑप्शन पे जा सकते हैं, या फिर slash current vacancies slash Delhi subordinate service selection board पे क्लिक करके आप वहाँ पे सारी डिटेल्स पढ़ सकते हैं। या फिर इनकी जो वेबसाइट है D S S B online dot nic dot in पे जाके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो जो उसकी मैंने पहले बता दिया है कि लास्ट डेट जो है वो तीन जुलाई है। तो नेक्स्ट चलते हैं कि क्वालिफिकेशन की तरफ।
ये में Eligible है, मीन्स की कुछ एक कैंडिडेट्स मिल जाएंगे। और मेरे चैनल पे जो कैंडिडेट्स हैं, बाकी अगर कोई कैंडिडेट्स बाकी सब्जेक्ट्स की टीजीटी की एलिजिबिलिटी criteria पूछता है तो उसके लिए भी वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है, मैं पूरी उनकी पूरी इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे टीजीटी इंग्लिश की। तो इसमें यहाँ पे आप देख सकते हो एक बैचलर डिग्री चाहिए और equivalent from a recognised university having scored 45% marks in aggregate in two school subjects of which at least one out of following। तो इसमें इंग्लिश में, मैथमेटिक्स में, नेचुरल और फिजिकल साइंस और सोशल साइंस, इन चारों में से एटलीस्ट दो सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए, तब आप टीजीटी इंग्लिश के लिए Eligible हो। तो आप दोबारा से देख सकते हैं यहाँ पे बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यहाँ पे एग्रीगेट, और in two school subjects of which at least one out of following should have been as a elective, sorry दो सब्जेक्ट होने चाहिए और इनमें से एक सब्जेक्ट जो है वो इलेक्टिव स्टडी किया होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब्जेक्ट दे रखे हैं इन्होंने, और मेन सब्जेक्ट जो दे रखा है टीजीटी नेचुरल साइंस और physical science shall be physics, chemistry, biology, botany, zoology और सोशल साइंस में history, political science, economics, business studies, sociology, geography और साइकोलॉजी हो सकती हैं। और साथ में आप यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी को यहाँ पे फाइव परसेंट जो है, जो फोर्टी फाइव परसेंट जो है फाइव परसेंट रिलैक्सेशन मिल जाएगी। और यहाँ पे दे रखा है candidates who passes a post graduate qualification in any of the following subject above mentioned, उनको भी पाँच परसेंट यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगी। और साथ में आप देख सकते हैं वर्किंग नॉलेज ऑफ हिंदी भी होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं और क्या क्वालिफिकेशन है इसमें देख सकते हैं यहाँ पे should have qualified C TET from C B S E। तो सी बी एस ई से कैंडिडेट्स का जो है सी टेट क्वालिफाइड होना चाहिए। The candidate should have subject the subject concerned as mentioned in R R for at least two year during the graduation course. तो दो साल तक ये सब्जेक्ट पढ़े होने चाहिए, बाकी वही कंडीशंस दी हुई हैं। और नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम यहाँ पे T G trained graduate teacher English की बात की हुई है, तो सारी सेम कंडीशंस रहेंगी, स्टिल इन्होंने थोड़ी सी मॉडिफिकेशंस की होगी इसके लिए। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम एग्ज़ाम पैटर्न की बात करते हैं कि किस तरह का इसका एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसके यहाँ पे दो घंटे का एग्ज़ाम रहने वाला है, M C Q type question paper रहेगा।
तो यहाँ पे जो टोटल क्वेश्चंस रहेंगे वो 200 रहेंगे और टोटल मार्क्स की बात करें तो वो भी 200 रहेंगे। Total marks descript not applicable लिखा हुआ है यहाँ पे। और अगर हम बात करते हैं ग्रैंड टोटल तो 200 का बनता है और तो 200 का पेपर रहने वाला है। और बात कर लेते हैं कि किस तरह का एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेक्शन ए में M C Q of one mark is as per existing examination scheme one, general awareness रहेगी इसमें, जनरल इंटेलिजेंस रहेगी, reasoning ability, arithmetical and numerical abilities रहेगी। फोर्थ नंबर पे दिखा है test of Hindi language comprehensions and fifth number test of English language and comprehensions, जो कि टोटल हंड्रेड मार्क्स का रहेगा और ट्वेंटी मार्क्स ईच सेक्शन रहेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पांच सेक्शन बन रहे हैं, बीस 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 मार्क्स का एक सेक्शन रहेगा और सौ क्वेश्चन होगा। नेक्स्ट सेक्शन बी जो है उसमें अगर हम बात करते हैं तो एमसीक्यू रहेंगे, वन मार्क ईच रहेगा from subject concern including questions on teaching methodology and B Ed marks. तो इसमें जो सेकंड सेक्शन रहेगा वो आपके कंसर्न सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेगा और बीएड से रिलेटेड उसमें क्वेश्चन जैसे साइकोलॉजी के जहाँ या फिर जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेसेस होती हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो टोटल यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स आपके इसके रहेंगे और हंड्रेड मार्क्स सेक्शन बी रहेगा। इसमें पांच सेक्शन है आपके जो कि बीस बीस मार्क्स के रहेंगे और इसमें टीचिंग लर्निंग एबिलिटीज़ और जो आपका कंसर्न सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। तो ये हो गया इसका एग्जाम पैटर्न और टू हंड्रेड का एग्जाम रहने वाला है। बाकी जो भी इसमें यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग की बात कर लेते हैं तो negative marking will be applicable and deduction of, तो वन फोर्थ की डिडक्शन होती है रॉन्ग आंसर के लिए, तो वो इसकी चलेगी यहाँ पे। और नेक्स्ट देख सकते हैं in two tier examination, tier one exam to be use for short listening only and selection will be made on the basis of mark obtained in tier second examination. तो दो टीयर्स में ही एग्जाम रहने वाला है, मीन्स कि दो एग्जाम्स होंगे आपके और first exam just for qualification qualifying and जो सेकंड होगा उसकी ही मेरिट बनेगी। तो ये टोटल वीडियो था। अगर इसके रिगार्डिंग आपको कोई डाउट्स है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.